मैं एक खास जगा पर हूँ, पीछे कुछ तस्वीरे आपको दिख रही होगी, कुछ अंदाजा लगा पा रहे हैं आप, आपको दिख रहा होगा ये धाय तीन फिट के कागज एक मशीन से, कागज निकल रहे हैं, यहाँ बंडल है, ये दरसल एक पेपर मिल है और ये 100% बेस्ट पेपर से बना हुआ है, जो बेस्ट पेपर हमारे घरों में से निकलता है, ये उस तो याड में ये कहां कहां से आते हैं इसब जो इतना रद्धी रखा हुआ है इसब, काफी रद्धी तो यही से आती है, दिली से, आसपास के शेर, तो अच्छा पेपर बनाने के लिए कुछ रद्धी हमें अमेरिका से और केनेडा से और ये उर्पेन कंट्री से इंपोर्ट भी करने पड़ती है जो आप करें यहां अच्छी रद्धी नहीं होती है, तो रद्धी भी अच्छी नहीं होती है, मतलब तरह से नई किताबें हैं, किसी भी क्लास की होगी, ये किताबें हैं और वहाँ रद्धी है, जो कंप्रेस करके लाए गया है, यहां सफेद रंग का साब सुत्रा कतरन है, तो देखकर कोई अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जो लुक दिये हैं, इसी से पेपर बनेगा, ये फ बढ़ने समझने की कोशिश कर रहा हूँ, कि चुनाओ को लेकर क्या सोचते हैं यूपी के लोग, लेकिन आज मैं एक खास जगा पर हूँ, पीछे कुछ तस्वीरे आपको दिख रही होगी, कुछ अंदाजा लगा पा रहे हैं आप, आपको दिख रहा होगा, ये धाय तीन फिट के कागज एक मशीन से, कागज निकल रहे हैं, यहां बंडल है, ये दरसल एक पेपर मिल है, और मैं यहां इसलिए आया हूँ, क्योंकि मैं आज मुझफर नगर में हूँ, पश्चमी यूपी का एक खास जिला, और मुझफर नगर वो जिला वो इलाका है, जहां पेपर का उतपादन होता है, कागज का, उसका करीब 8-10 फिजदी उतपादन मुझफर नगर में होता है, कहा जाता है, 15 लाक से 20 लाक टन पेपर का प्रोडक्शन मुझफर नगर में होता है, कागज का, तो मैं यहां यही देखने के लिए आया, कि कैसे ये पेपर मिल चलता है इस मिल में कैसे कागज तयार होता है अलग अलग तरह के कागज होते है जैसे ये कागज जो मुझे बताया गया बाकी मैं इस मिल के ओनर से भी आपकी बात कराऊंगा जैसे ये कागज है इसका इस्तेमाल जो दबा के डबे होते हैं मिठाई के डब्बे होते हैं या अलग अलग तरह की पैकिंग होती है उसमें इस्तेमाल होता है और ये एक लंबा 100 मीटर या 50-75 मीटर लंबा ये मिल है और इसमें किस प्रॉसेस से ये पेपर बनता है ये मैं आपको दिखाऊंगा मेरे लिए भी दिल्चस्प है पहला तजुर्बा है पहली वार मैं भी किसी पेपर मिल में आया और चुनाओ के दौरान गली शहर नुकर भटकते हुए लगा ये भी साथ साथ आप देखें कि उस शहर की खासियत क्या है पहचान क्या है जैसे साहरनपुर में आपको मैंने फरनिचर मार्केट दिखाया वो नकाशी दिखाई मुझफर नगर आए स्टील और पेपर की बात नहो ये हो नहीं सकता इसलिए मेरे साथ जड़ा देखिए कि कैसे पेपर कैसे ये कागज बनता है रदी से बनता है कई तरह की कहानिया बास से बनता है कुछ लोग करते हैं से लकडी का कटान होता है तो कैसे बनता है उसको भी समझेंगे और साथ में पूरा प्रोसेस भी देखेंगे यहां से वहां तक बहुत लंबी मतलब इस मिल के लंबाई कितनी है बिंदलाज दुपलेक्स लिमिटिड अमारी मिल का नाम है और मैं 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 इनेजिंग डारेक्टर नों है तो एम्डी साहब है अब इनके साथ जराए हम इस पेपर के प्रोसेस को समझेंगे यह फाइनल प्रोड़क्ट है ये final product से हम चलेंगे कि कैसे ये बन रहा है वहां से लेकर यहां तक 700 मीटर लंबी अगर ये मिल है तो यहां तक कैसे आता है पहले इस paper के बारे में थोड़ा बताईए ताकि दर्शकों को पता चली क्या है ये ये duplex board है इसमें 7 layer से बना होता है और उपर इसमें 2 layer coating की होती है तो इसमें photo printing quality आजाती है आपने देखा टॉर्श के डब्बे होते है मिठाई के डब्बे हैं, साड़ी के डब्बे हैं और medicine box हैं और mobile box हैं उसमें सब में ये बहुत काम आता है और ये 100% waste paper से बना हुआ है जो waste paper हमारे घरों में से निकलता है ये उससे बना हुआ है तो 100% environment friendly है और अख़वार वगएर जो रद्दी निकलता है या जो bag, paper bag, कुछ भी जी जी, अख़वार है और किसी भी तरह की रद्दी है बुक्स हैं, children books हैं और examination copy हैं बच्चे जिन copy पे लिखते हैं, वो है मतलब जो कबाडी वाला जो ले जाता है हम लोगों के आसे, रद्दी कागाज या पुरानी किताबें, copy हैं उन सब से ही बनता है बिल्कुल उससे सुनते आएं कि बास से बनता है, लकडी कट जाती है वो यहां लकडी और मास वाला नहीं है नहीं, देखिए यह बहुत बड़ा मित है हिंदुस्तान में करीब 82% पेपर वेस्ट पेपर से बनता है बागी 8% के करीब खोई और भूसे से बनता है 10% लकडी से बनता है वो लकडी भी forest wood नहीं है वो लकडी भी एग्रो वूड है जाज यह उकलिप्टिस या पॉपुलर बाश से हिंदुस्तान में एक आद मशीने हैं उदर अमलाई में वहां बनता है अदर्वाइस तो बहुत पॉइंटों के अंदर आगए पर्सेंट से भी कम पेपर बहाँ से बनता है बाश बता रहे हैं जो यहां से कितने दूर से चला रहा है बनता हुआ जो यहां इस शेप में आ रहा है यहां रओल बीच में हैं लगबख 500 मीटर लंबाई हमारी मशीन की है और मिल तो हमारी ती से कड़ के करीब में है चलते है ज़रा देखते हैं आप ये जैसे जो पैकिंग हो रही है ये कहा जाएगा ये अब यहां से ये इधर मैनुवली उसे छटाई करेंगे कोई अगर शीट खराब है तो उसे निकाल देंगे और उसके बाद वो उसे पैकिंग करेंगे रीम बनाएंगे फिर रीम फिर पैक होकर जाएगा फिर गाड़ियों में पैक होकर कस्टमर कहां चला जाता है अब ज़रा चलते हैं इस मिल का इस पेपर मिल का मौईना करते है क्योंकि यह जो आपने देखा यह क्लाइमेक्स है यह फाइनल प्रोड़क्ट है अब हम आपको दिखाते हैं इनके साथ कि कैसे कहां से यह पेपर बनता है और कैसे जब इनोंने का रद्दी से बनता है तो यह जानना जरूरी है रद्दी से कैसे बनता है अब ये रोल है जरा इसके बारे मताई ये रोल बन क्या रहा है यहां और इसके बाद इससे कटिंग हो रही है जी यह जंबो रोल है जो मशीन का फाइनल प्रोड़क्ट है इसके बाद इसे जो कस्टमर का रिक्वाइट साइज है उसमें शीट्स काट लेते हैं जो आपने भी देखा तो जैसे यह रोल है इसमें कितना पेपर है इसमें इस रोल का वजन अप्रोक्सिमेटली आठ टन के कर है तो पेपर की लंबाई तो उसमें मुझे कैल्कुलेट कर डी पड़ेगी तो यह जरा मिल देखते हैं और इन्होंने जैसा कहा हम लोग यही समझते हैं कि लकड़ी से बास से या इसी चीजों से बनता है लेकिन जैसे इन्होंने कहा सब वेस्ट मैटेरियल है वो चीज जो जो घरों से रद्दी आप हम जो अख़वार बेशते हैं या किताबें कॉपियां वो सब यह खरीद के जो कबाड़ी वाला ले जाता है वो सब आता है अब यहां शोर जाता होगा इसलिए मशीनों की आवाज में आपको समझना होगा हाँ अब आप बताईए यहां क्या हो कितना उसमें वाइट नेस है इसमें वो सब चेक करते हैं और यह मशीन कितने साल से हैं यह इस मशीन को लगबग 24 साल हो गए 97 में यह वाली मशीन लगाई थी 24 साल से यह फैक्टरी है और आगे चलते हैं यह भी वही सेम है यह डिफरेंट है यह सेम है लेकिन यह कोटिंग स्टेशन है इसका यह पेपर के ओपर कोटिंग होता है क्ले कोटिंग जिससे इसमें चमक आती है किस चीज से कोटिंग होता है इसमें एक बाइंडर होता है ले अच्छाता है जैसे इस मिल में हर रोज आप कितना टन पेपर बनाते हैं इस मशीन पर हम लगबग 170 टन रोज बनाते हैं और जैसा कि मैंने बताया कि हम मुझफर नगर में 15 से 20 लगबग 20 लाग तन बनता है हमारी मिल में दो मशीन है दोनों पर 300 टन प्लस बनता है रोज अच्छ यह बता है प्रदीप जी ना पंकत स्वारी पंकत जी जो एफोर साइज हम लोग वही समझते है एफोर साइज एफ़ाइब साइज वह कहां बनता है यह दूसरी मिले बिंद प्लपेंड पेपर उसमें बनता है वह दूसरी मिल में गन्य की खोई से गजब है तो रदी से उत्रा सफेद एफोर साइज का पेपर बन जाता है हां बन जाता है अच्छी क्वालिटी की रद्दी आती इंपोर्ट भी करते हैं तो उससे बनता है प्रोसेस भी देखेंगे अच्छी क्वालिटी का रद्दी का क्या मतलब है क्योंकि इंडिया एक फाइबर शॉट कंट्री हमारे पास पेपर का फाइबर बहुत कम है क्योंकि केवल 18% वर्जिन फाइबर से बनता है तो हमारे पास हर साल पेपर शॉट होता है और बहुत अच्छा फाइबर नहीं है प्रदीब जी यह जो देख रहे हैं यह सारा एक ही तरह का प्रोसेस है यहां कुछ अलग हो रहा है यह वहां से चला पेपर ड्रायरों में सुकता हुआ आ रहा है तो यही रोल फिर वहां जा रहा है कितन कितने कि परोसेसिंग इसमें बहुत सारे में इन फिर बनता है यह पराइनल यह फाइनल है इसके बाद प्रेस हैं श phri just a that I was a अदर इस में सूगाते हैं तो यह लंबा प्रोसेश है इसके बाद restore दो जाता है यह आप लोगों का यह क्या पूस्टाइनी है या कहीं से आपने इस तरह की पढ़ाई की जिससे इस यह प्लांट के शुरुवात की या क्या है पूस्टाइनी तो नहीं है हमने 91 में यह मिल लगाई थी तो यह तबी से है उससे पहले तो पेपर के बारे में जानते भ मुझाफर देंगर क्यों हप बना यहां के लोगों में हिम्मत है रिस्क लेते हैं यहां क्रेशर पहले 1000 के करीब थे आज की डेट में यहां 19 शूगर मिल सें, 30 पेपर मिलें, सेंकडो स्टील मिल सें तो यहां के लोगों में हिम्मत है, इंडस्लिस्ट है यहां का आदमी, हिम्मत करता है तो हम प्रोसेस देखेंगे कहां से शुरू हो रहा है, रद्धी वाला? आगे है? देखते हैं पहले रद्धी के याड में चलेंगे, आपको रोम मिटल दिखाते हैं क्या गया है, उसके बाद कैसे सो प्रोसेस करता है, वो दिखाएंगे किदर है? आगे? पीछे अलग अलग जगों से ये कार्टून, रद्धी कागज, घरों से, दुकानों से, फैक्ट्रियों से, या दबा कंपनियों के जो इस्तिमाल हुए कार्टन है, वो सब यहां आते हैं और उसके बाद इसका इस्तिमाल होता है, ज़रा यहां इस याड में, यह कहां कहां से आते ह यह सब जो इतना रद्धी रखा हुआ है सब काफी रद्धी तो यहीं से आती है दिल्ली से आसपास के शेरों से कुछ गुजरात से और कैलकाटा से भी आती है और कुछ रद्धी हमें इंपूर्ट करने पड़ती है क्योंकि यहां रद्धी की क्वालिटी तो अच्छी नहीं के लिए कुछ रद्धी हमें अमेरिका से और कैनेडा से और यूर्पिन कंट्री से इंपूर्ट भी करने है यहां अच्छी नहीं होती है फाइबर की क्वालिटी है एडी और जिसमें अच्छी वाइटनेस हो तो वह टॉप पर लगाने के लिए चाहिए वहां नहीं मिलती क क्योंकि यहां फाइबर नहीं है इंडिया में और बहुत अच्छी लकडी का यहां इस्तेमाल होता है वह भी बहुत कम फैक्टरीज है तो वह जब दुबारे से रिसाइकल होते हैं हमें शौट पड़ जाती है रो मेटीरियल अब यह जो बहुत दिल्चस्प है एक तो हाथ मे देखिए किसी आयरुवेदिक तेल का डबा है अब ऐसे ही इस्तिमाल हुआ और इस डब्बे का यह रद्धी है इनके लिए ऐसे कबाड़ी वाला यहां कबाड़ी वाला ही देते होंगे यह ठोकभाव में आया और इसको फिर रिसाइकल करके वूस तरह का पेपर बनाते है जो डूपलेक्स पेपर हमने देखा मतलब इसीतरह के डब्बे के लिए रीपैकेजिंग हो जाएगी रीपैकेजिंग तो नहीं बोलेंगे रीप्रोड़क्ition बोलेंगे कि अब रीप्रोड़क्शन हो जाएगा रिसाइकलिघ्लिंग हो जायगा और यह जो कागज है अब य किसी बच्चे के लिखने वाला लिखने वाली कॉपी है और ये सब कबाड़ी से आया है कबाड़ी से या थोक में कबाड़ी वाले देते हैं कैसे होता है जी इसमें पूरा हिंदुस्तान में सिस्टम बनावा है जो ये रैग पिकर्स होते हैं वो रेडे पर लाते हैं घरों से और फिर वो एक जगे बेज़ देता है किसी दुखान पर वो दुखान वाला गाड़ियां लोड करता है और फिर बड़े कबाड़ी वाले को बेज़ देता है वहाँ कंप्रेस कर देता है और फिर वो हमें बेज़ देता है कर देता है आपने बोला कंप्रेस कर देता है यह सब कंप्रेस क्या हुआ है जैसे कंप्रेस करने की ज़रूति पड़ती जैसे किताबे हैं ओल्रेडीन का वजन जाद है तो इससे कंप्रेस करने की ज़रूति पड़ती ऐसे आ जाती है यह कंप्रेस क्या हुआ है लेकिन कटिंग है और यह बीच में आती है उसी पेपर में डुपलेक्स जो इसको बोल रहे हैं उसी में साथ लेयर में अलग अलग लेयर में अलग तरह की क्वालिटी का इस्तेमाल करते हैं जी बिल्कुल वड़ा तरह तरह के डबो में इस्तेमाल होता है तो इसको भी जड़ा आप बताईए देखते हैं क्योंकि हम लोग ऐसे कभारी वाले को देखते हैं चुनते हुए पेपर हमारे घर से भी आखवार वाले ले जाते हैं लेकिन उनका ऐसे पेपर बनके रिसाइक्लिंग होता है यह समझन उसके बीच में प्रोटेक्टिव लेयर है उसमें बुक्स वगरा लगाते हैं और उसके नीचे जो आपने वो देखा सब बंडल बने में हलका पेपर लगाते हैं फिर जब यह हो जाता है यार इसको पर कोटिंग करते हैं अब एक चीज़ बताईए जैसे पेपर वाला घर म तो यह रेट क्यों अलग होता है क्या यहां उससे फर्क पड़ता है जी एक तो क्योंकि इसके अंदर कितनी वाइटने से अगर बहुत अच्छा वाइट है तो उसके जादे रेट देते हैं क्योंकि उपर लगा सकते हैं उसे तो यह क्वालिटी के उपर है फिर इसकी कितनी लैंग कोई गते यालग करना पड़ेगा या जादे प्लास्टिक है तो उसका रेट अलगIDS बना सकते हैं उसके हिसाब से हमारे एलोगों के लिए पहली बार काinter जुर्बा देखे वो तुम कभी मेरी क्वी मेरी का अगा भावी कि चाव पर आता है तो इसके अंदर के क्वालिटी इसे अलग कर देती थे जो ज़से तो सबसे निचली लएर में काम आएगा और यह बीच वाली के लिए यह तो prépar को काफी लिए शाटाई करते हैं अंकर अपने पेपर में जाता ह questionnaire औक पर फिर ये layer वहां भी अलग अलग जाता होगा, इस्तेमाल करते समय, यहाँ फिर segregate करते हैं, कि यह इस layer में, यह इस layer में, जी जी, सब segregate होता है, और अलग-अलग इनके section हैं, जैसे चार section है, चार में एक अलग है, दूसरा अलग है, और बाकी bottom layer का अलग है, और तीन एक में जाते हैं Puis देखिए बिल्कुल अलग है मेरे लिए में टजूर्मा है मेरे जो कैमरा पर मेरे अधी iumra से होके मुठारी उनके लिए थे अगरी पिरेंस है अगरे मुझे____ यह चटाई कर रहे हैं तो यह लोग ऐसे जैसे पंकत जी ने बताई यह लोग चटाई कर रहे पेपर के अब आगे चलते हैं फुड़ा यह दबा का इस्तेमाल तो नहीं होता है आगे चलते हैं अब यह चलते हैं अब अब यह चलते हैं यह बॉटम में लगता है बॉटम में और बीच में इसमें बहुत जादा गंदा पेपर भी होगा तोड़ा बारिश पानी यह जी बारिश की वह से थोड़ा समयल आ जाती है अगर एक तरह से देखें तो पेपर मिल बहुत जादा एंवार्मेंट फ्रेंडली है क्योंकि यह पेपर अगर पेपर मिले इस्तमाल ना करें तो यह एंवार्मेंट कोई खराब करेंगे करें सडक में पढ़ा होगा तो इसका वैल्यू बन जाता है पेपर का बहुत अहम बात इन्होंने कही है यह क्या हो रहा है? जी, सबसे पहले पेपर छटाई के बाद पल पर में आता है आसे पल पर बॉलते है यह जैसे मिक्सी होते है मिक्सी का बड़ा रूप है तो एक तरफ से पानी रिसाइकले वाटर आता है यह सारा पानी हम दुबारे रिसाइकल करते हैं और एक तरफ से पेपर आता रहाता है इसमें अरे चला यह जाता है नीचे एक बाद नीचे की तस्वीर दिखाओ आगे बढ़के अब यह रदी पेपर वहां से आ रहा है इसमें जा रहा है और यहां से यह कौन सा इस पानी में कोई कैमिकल यूज हो रहा है नहीं यह रिसाइकल वाटर है जो हम पानी यूज करते हैं उसे दुबारे से रिसाइकल करते हैं इसमें कोई कैमिकल नहीं है नहीं इसमें कोई कैमि पानी को मिलाकर उसकी पल्प बनाना, इसके बाद ये क्लीनिंग करते हैं पल्प की, इसमें कोई प्लास्टिक है, कोई और फॉरन में ट्रेले उसे निकालते हैं, तो सही आपने का एक तरह से ये मिक्सी है, बड़ी मिक्सी है बस, जिसमें ये पानी रिसाइकल हो का रहा है, औ और ये चुकी मिल है, इसलिए शोर बहुत होगा, मशीनों की आवाज बहुत आ रही होगी, उसको आपको सहन करना होगा, पुरा क्लीनिंग प्रोसेस है, डिफरेंट प्रोसेस से निकलता है, कहीं इसकी प्लास्टिक अलग होती है, कहीं अधर फॉरन मेट्रियल कोई हो, और सेंड है, वो सब इसमें पूरे क्लीनिंग प्रोसेस में लग हो जाती है, फिर इसकी पल बन जाती है, ये सब क्या हो रहा है, सारा क्लीनिंग प्रोसेस का पार्ट है, ये क्लीनिंग प्रोसेस है, जो ये जैसे ये धेर जो दिख रहा है, अगरवाल साब ये क्या है, ये तो प्रफोरा फील्टर हो जाता है यह सब क्या हो रहा थोड़ा सामने यहां क्या हो रहा है तिम से पुर को थिक कर रहे हैं यह प्रस्स कहया पार्ट बं स्निकलता है जादा पानी हो कि इस तरह से लुक दी वहां से आपने देखा उसके बाद यह पल्प है पेपर का और उसके बाद यह सो मीटर लबी मिल है और वहां जाते जाते कैसे कागज बनता है यह प्रोसेस अपने आप इसमें केमिकल का क्या इस्तिमाल होता है इस पूरे प्रोसेस में थोड़े बहुत बुत ब्लीचिंग करते हैं कॉस्टिक और हल्का-फुलका कलर लगता इसमें यह देखिए यह हमारी सब कुछ रिफाइनिंग कोकर और क्लीनिंग कोकर लुग दिया गई यहां से मशीन पर चली जाती है अब यह देखो आईए कैमरामेन गौरब इसको देखकर कोई अंदाजा लगा सकते हैं कि यह जो लुकदी है इसी से पेपर बनेगा वो पेपर जो आपने इसी वीडियो के शुरू में देखा है इसी लुकदी से बनेगा अच्छे जैसे यहां डुपलेक्स पेपर हमने आप कहते हैं अगर एफोर साइज का पेपर बनता होगा चुकि लोग एफोर समझते हैं जो घरों में यूज करते हैं उसका वह प्रॉसेस तो यह होगा अब इदर से चलेंगे ये तस्मीर ज़रा दिखाते जाए है यही पेपर बन रहा है ये पेपर बन रहा है इसमें इसी का पेपर आगे प्रोसेस होके बनेगा इसी लुकदी का थोड़ा तस्मीर आगे जाके गौरब जी मेरी तस्मीर छोड़के वो तस्मीर दिखाई है ज़रा हाँ यह प्रोसेस देखना जरूरी है हम सब के लिए तजुर्बा है आपके लिए भी हमारे लिए भी और चलते वक्त ध्यान भी रखिएगा हम लोग ने लुकदी बन जाए मसीने बहुत है यहां हम अपनी पावर जेनरेशन है हम अपनी पावर खुछ जेनरेट करते हैं को जेनरेशन है तो टर्बाइन भी है हमारे पास है इसमें पेपर फोम होता है और एक दूसरी लेयर में जुड़ जाता है फिर यह मशीन बढ़ जाता है यह फॉर्मर है तो जो लुकदी उधर अभी हमने देखा वो लुकदी पेपर के फॉर्ब में यहां पे पेपर बनाता है यहां से पेपर फॉर्म होता है और एक दूसरे के उपर लेर चिपक जाती है फिर इस फेल्ड के दुरू मशीन में जाती है अब यह जैसे इनोंने बताया अगरवाल सा यह लग-लग पर कि लिए यह लग-लग लग-क्वालिटी के लिए वैस्ट पेपर में पर चपक जाते हैं इसमें चलाया जाता है चलिये देखते बदा दिल्चस्प है अब यह पेपर फोम हो गया वहाँ से पेपर आ गया अब अब प्रेससे एक्षन में जाता है हमारे पास 4 प्रेस है प्रेस से पानी ही निकलता है स्कुईज करके दो रोलUp की बीच में यह पानी ही निकलता है इसके बाद ड्रायर में ड्राई होता है यह पानी ऐसे पानी है यह इसमें कुछ केमिकल है थोड़े बहुत केमिकल तो होते हैं इसमें हलके बुलके क्योंकि वेस्ट पेपर बेसेस में जादे केमिकल नहीं होते हैं इसी पानी कर लेते हैं आपने देखा हुगा थोड़ा और यही रोल बनके आता है जो पीछे जहां से शुरू किया यही रोल है कि अब यह क्या हो रहा है जैसे वह इन पर लग रहा है और पूरे ड्राइरों में टज होकर पेपर जा रहा है जिससे पेपर धीरे-धीरे सुख रहा है इसमें कभी ऐसा भी होता है कि ये पेपर चुकी है, ऐसे लाइनिंग में पूरा पेपर है, रोल है, तो तूट गया, पांस-दस हट गया, कभी-कभी तूट जाता है, किसी कमी की वज़े से, उसमें फिर 10-15 मिट लगते हैं, हमें दुबारे से पेपर को चड़ा दें, सारा चीज आटोमेटेड है, वहां से अपने आप ये रोल बनता हुआ सब जा रहा है, जी-जी, बिल्कुल, अब ये क्या, ये ब्लू क्यों दिख रहा है, ब्लू या कलर क्यों दिख रहा है, ये ड्रायर स्क्रीन बोलते हैं से, तो इससे पेपर लगकर चलता है, इसलिए क्या हो रहा है यहां पर, ये बड़ा ड्रायर, इसे एम जी बोलते हैं, तो बाकी छोटे ड्रायर है, एक बड़ा ड्रायर है, इसका भी प्रोसेस होता है, इससे टेच हो कर जाता है, अब जैसे ये पेपर है, अब माल में फट गया पूरा, ये तो फट सकता है कहीं, फट सक कभी कमी आ जाए कोई कच्रा आ जाए उसके वज़े से तूड़ जाता है नॉर्मली ऐसा होता नहीं बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि अब गर्मी भी बहुत है एक तो गर्मी का मौसम मशीनों की गर्मी और इतना टेंपरेचर जो पेपर मिल के इतने कल पूर्जे चल रहे हैं उसका भी है यहां तक पेपर बन गया पेपर सुख गया पुरा इसके बाद इसके केलेंडरिंग करते हैं केलेंडर जैसे प्रेस करते हैं जैसे कबड़े पर प्रेस करते हैं इसके केलेंडरिंग करते हैं उसके बाद यह कोटर है जिसमें केमिकल कोटिंग होती है जिससे पेपर के उपर च यह सारीucha nighihodia हमार पास फॅ लेयर करने के लिए दो कोटर नरआ और एक करने के लिए जो तो कोटिंग करते वो कोई केमिकल होता होगा हाँ यह केमिकल है लेटेक्ष बाइंडर होता है और उसमें कुछ पाउडर होता है वह भी मिलाते हैं किय tuh कि यह पेपर है आपके अजितने पेपर हैं सब वाइट है वाइट ही बनता है यह हाँ इसकी टॉप लेयर वाइट होती है और बॉटम लेयर इसकी ग्रेय होती है चोटी चोटी फर्णीचर के लिए प्लांट है या कुटी रुद्योग है या जो कुछ भी जहां दिखेगा वो मैं समय समय पर दिखाऊंगा और आप जरूर मेल करके बताएं कि हाँ यह आपको तजरुबा यह यह देखना कैसा लगा इस चुनाओ की खबरों के भी चुनाओ के कवरेज की भी यही से शुरू किया था हमने नहीं वहां से शुरू किया था हमने तो अब मोटे तोर पर हम वहां आ गये हैं जहां से हमने शुरू किया यह देखिया रोल है यही रोल बनके उधर कटिंग हो रही जो शुरू के वीडियो में मैंने दिखाए था अब आईए अगरवाल साभ यह फाइनल प्रोड़क्ट है तो जैसे समझने के लिए व्यूवर्स के लिए यह जो एक कटपीस जो साइज हमने देखा यह वाला यह जैसे साइज है यह थोड़ा गोटा भी होता ही है चुकि डबे में इस्तिमाल होता है मिठाई का डबा यह दबाई का डबा यह और भी बहुत तरह कैसे है और क्या थोड़ा बता दीजे समझ में इसके काफी यूज है जो मोबाईल का डबा है मिठाई का डबा है साडी का डबा है मेडिसिन बॉक्स हैं और बहुत तरह के जिसके उपर प्रिंटिंग करनी होती है, फोटो डालना है किसी का अच्छी प्रिंटिंग करनी होती है, वो डब बेश से बनते हैं यह जैसे है, इसका क्या प्राइस होता होगा समझने के लिए? इसका लगबग 45 रुपए किलो के करीम होता है, एवबरेज अकरमाने 55 रुपए भी है, 60 भी है और 42 लिए 33 भी है, एवबरेज 45-46 रुप szारनिट का यह होता है आप लोग के फैक्टरी से यहां से जो पेपर मिल से ले जाते हैं यह होल सेलर ले जाते हैं फिर वो अपना बेशते हैं जो रिटेल पे जो होल सेलर ले जाते हैं और कई बार डारेक्ट भी लोग लेते हैं अब जैसे यह कटिंग वी कटिंग में यह वेस्ट पेपर हो गया य और पर से चैनल हो जाएगा जश्कहों किसका सबसे सबसेज इसकी खासिद यह कॉट्टिंग हो रही है जो after से धाई बाई दो कुछ ऐसे चाहिए चोबिस शती सो चोबिस इंच बाई शती सिंच ऐसी अलग अलग साइज है अड़ तीस अठारा है और बहुत सारे साइज है तो कुछ कॉमन साइज है लेकिन कस्टमर के रिक्वार्मेंट के उपर यह क्या हो रहा है यह बेटर शीटर है जैसे वह वाला देखा था हमने तो यह क्यूंकि यहां से थोड़ा फिल्म निली जा सकती ती इसलिए मैंने उसकी लिए यह बीक्षीटर है यह जैसे जो दिख रहा है यह यहां पना है या क्या आया है यह तो गत्य उत्ते की पैकिंग में कहीं इस्तेवाल होता है यह क्राफ्ट है कोरुगेटिंग पेपर जिसे कोरुगेटिड बॉक्स बनते हैं इसका भी प्रोसेस लगबगी ही है और यह वेस्ट पेपर से बनता है अच्छे ये भी आप बनाते हैं इसका हमारी दो मशीन हैं एक में ये बनता है एक में जो डुपलेक्स दिखाया वो बनता है चलिए तो कैसा तजूरबा रहा आप मुझे मेल करिएगा और अगरवाल साहब का बहुत बहुत शुक्रिया इन्होंने अपनी फैक्टरी में मुझे आने दिया दिखाया और रद्दी कबार तो हमने देखे हैं बच्पन से देखे हैं और घरों में कबारी को बेचे भी हैं और कई बार हम लोग तो बच्पन में इस्कुल के दिनों में चुपके से भी कुछ अखवार बेच देते थे कि कबारी वाला कुछ ले जाता था दो-चार रूपे हमें मिल जाते थे तो आज मैंने वो कबारी भी आपको दिखा है कबार भी और उस कबार से पेपर बनते हुए सफेद छक कागज कैसे बनते हुँ भी देखा तो अगरवाल साहब को हम शुक्रियादा करेंगे और उसके वाद मुजफर नगर के किसी और इलाके की तरफ चलेंगे अगर आपने मे भी जानना जरूरी है किस इलाके में कौन सी ऐसी चीज बनती है जो उस इलाके को बाकी इलाकों से अलग करती है उसे खास बनाती है नमस्कार